एक बार एक वेक्ति भगवान बुद्ध के पास आकर बोलता है मैं पिछले 10 वर्सों से इस्वर की खोच कर रहा हूँ लेकिन भगवान मुझे कही नहीं मिले बुद्ध ने पूछा तुमने भगवान को कहा कहा खोजा मैंने भगवान को बहुत से तीरत स्थानों पर खोजा परंती इश्वर के दर्शन कभी नहीं हुए बुद्ध बोले मैं तुम्हारी साहेता जरूर करूँगा तुम साम के समयाना फिर संध्या होने से पहले महात्मा बुद्ध कुछ ढूनने लगे शिष्यने पूछा गुरुदेव क्या ढून रहे हो आप बुद्ध बोले मेरा कीम्ती भूनती भो गया है इतना सुनते ही शिष्यने मोती ढूनना स्टार्ट कर दिया उतने में वह वेक्ति आया और पूछने लगा गुरुदेव क्या खोज रहे हो आप बुद्ध बोले मेरा कीमती मोती खो गया है वो वेक्ति भी बड़ी लगन के साथ मोती खोजने लगता है धून्टे धून्टे रात हो जाती है लेकिन वो मोती नहीं मिलता इतने में उस वेक्ति ने बुद्ध से पूछा गुरुदेव याद करिये आपने आखरी बार वो मोती कहां देखा था बुद्ध ने सोचकर बताया कुटिया के अंदर देखा था ये सुनकर वो वेक्ति भड़क गया और बोला अगर मोती कुटिया के अंदर खोया है तो कुटिया के अंदर ही मिलेगा ना ये सुनके महात्मा बुद्ध मुस्कुराए और बोले यही तो मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ इश्वर तुमारे अंदर ही है और तुम व्यर्त में ही इश्वर को इदर उदर खोज रहे हो